नमस्कार साथियों, सभी का स्वागत, अभिनंदन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? साथियों, राजस्थान पॉलिटी पढ़ रहे थे और जैसे कि असिस्टेंट प्रोफेसर का सिलेबस आ चुका है, आरपीएससी ने असिस्टेंट प्रोफेसर का सिलेबस जारी कर दिया। वैसे कोई बेसिक चेंज नहीं हुआ है, करंट अफेयर्स हटाया गया है। तो करंट अफेयर्स हटाने का मतलब है कि अब आपके चार मेजर सब्जेक्ट बचते हैं, polity, geography, history and culture और इकोनॉमिक्स। यानी सौ प्रश्न आने हैं तो पच्चीस आपके पॉलिटी के, पच्चीस ज्योग्राफी के, पच्चीस हिस्ट्री एंड कल्चर के और पच्चीस ही आपके इकोनॉमिक्स के। ऐसा हो सकता है, या ज़्यादा चांस हो तो कैसे पॉलिटी बीस कर सकते हैं, ज्योग्राफी बीस कर सकते हैं, ठीक है, पॉलिटी और ज्योग्राफी बीस, हाँ हिस्ट्री कल्चर को मिला के तीस कर सकते हैं, हिस्ट्री कल्चर को तीस पे तीस कर सकते हैं। और आपको आर्थिक समीक्षा में, इकोनॉमिक्स में आर्थिक समीक्षा वैसे इंक्लूड है, ठीक है, उसके भी थोड़े परसेंट ज़्यादा हो सकते हैं। उसमें सरकार की नीतियाँ सब आ गई। तो आप आर्थिक समीक्षा में पढ़ोगे तो सरकार की नीतियाँ वैसे ही शामिल हो जाती है, सरकार की नीतियाँ वैसे ही, वेलफेयर स्कीम के जन कल्याणकारी जो योजना है वो वैसे ही इसमें शामिल। तो आर्थिक समीक्षा तो आपको अच्छे से पढ़ना, उसमें बेसिकली कर, लेकिन वैसा करंट अफेयर्स नहीं पढ़ना, प्रमुख व्यक्तित्व, चर्चित स्थान, ठीक है, इस प्रकार का आपको नहीं पढ़ना, खेल खिलाड़ी इस प्रकार का अब नहीं आपके सिलेबस में। बाकी आर्थिक समीक्षा में सरकार की योजनाएं, फ्लैगशिप स्कीम आ गई। तो इसी में पॉलिटी के कुछ टॉपिक है, जैसे जन सूचना पोर्टल है, राजस्थान संपर्क पोर्टल है, लोक सेवा गारंटी अधिनियम है, जन सुनवाई अधिकार अधिनियम है, सिटीजन चार्टर है, इनको भी अपन देखें। एक साथी का मैसेज था कि सर हमें जो राजस्थान जीके है वो असिस्टेंट प्रोफेसर के अकॉर्डिंग उतना अच्छा नहीं मिला। देखिए, राजस्थान जीके का सिलेबस सेम वही है जो फर्स्ट ग्रेड का है, सेकंड ग्रेड का है, थर्ड ग्रेड का। थर्ड ग्रेड में जो सिलेबस होता है ना वही असिस्टेंट प्रोफेसर में सिलेबस, कोई ऊपर नीचे एक दो तोड़ मरोड़ के टॉपिक पेश कर दिए। तो जीके सब में सेम ही है, हाँ प्रश्नों का लेवल अच्छा होता है, तो आपको अच्छे लेवल की जीके दी गई है। अब ये मैं सोचूं फर्स्ट ग्रेड वाले और असिस्टेंट प्रोफेसर में हाँ प्रश्नों का लेवल बहुत अच्छा होता है, लेकिन आपको बहुत अच्छे लेवल की जीके पढ़ाई गई। और बहुत सारे सोचते तो ये कहना सर तीन सौ घंटे, साढ़े तीन सौ घंटे का क्लास है हमारे जो अवेलेबल कराई, वो हम कब देखेंगे? उनको तो वो भी ज़्यादा लग रहा है जिन्होंने लाइफ में कभी जीके नहीं पढ़ी। जो चाहते हैं कि जीके में हमारे पचास परसेंट सही हो जाए, उनको तो वो भी ज़्यादा लग रही है। तो अभी आपको आर्थिक समीक्षा कराएंगे जिसमें राजस्थान की इकोनॉमिक्स वाला पार्ट में इंक्लूड रहेगा, पॉलिटी अपनी चली रही है, हिस्ट्री कल्चर आपको अवेलेबल करा दी, हिस्ट्री कल्चर आपको हिस्ट्री का कुछ पार्ट है वो अवेलेबल करा दी, ज्योग्राफी अवेलेबल करा दी। तो ये चीज़ें थोड़े आप इतना पढ़ लोगे ना, क्योंकि आपको अपना सब्जेक्ट भी तो पढ़ना है, दोनों में बैलेंस बना के चलना है। खैर सबको साथ लेके चलना पड़ता है, किसी को ज़्यादा लग रहा है, किसी को कम लग रहा है, तो दोनों को बैलेंस लेके चलना। तो चलिए आज अपन पढ़ेंगे राजस्थान।
या जन सूचना पोर्टल, जन सूचना, ये आपके सिलेबस में मेंशन है। जन सूचना कौन सा? जन सूचना पोर्टल, ये आपके सिलेबस में मेंशन। तो पहली चीज तो ये, ये कब शुरू किया गया, ये कब लॉन्च किया गया, जन सूचना पोर्टल को कब लॉन्च किया गया? तेरह सितंबर 2019 को, तेरह सितंबर 2019 को लॉन्च, तेरह सितंबर 2019 को लॉन्च। पब्लिक इंफॉर्मेशन पोर्टल, ठीक है, पब्लिक इंफॉर्मेशन पोर्टल बोल दो या जन सूचना, तेरह सितंबर 2019 को। उस समय राज्यपाल कौन थे? राज्यपाल कलराज मिश्र के समय। राज्यपाल अभी वो राजस्थान के राज्यपाल कौन है? कलराज मिश्र। उन्होंने 9 सितंबर को ज्वाइन किया था और ये 13 सितंबर को लॉन्च हुआ। तो राज्यपाल कलराज मिश्र के समय, राज्यपाल कलराज मिश्र के। तो आपसे पूछ सकते हैं जो जन सूचना पोर्टल है, तो बताओ जन सूचना पोर्टल है कब लॉन्च किया, डेट पूछ सकते हैं। तो जन सूचना पोर्टल यदि आपसे पूछे कब लॉन्च किया गया, तेरह सितंबर 2019 को, तेरह सितंबर 2019 को लॉन्च किया गया। उस समय राज्यपाल कौन थे? कलराज मिश्र, ठीक है, कलराज मिश्र। इन्हीं के समय जन सूचना पोर्टल की शुरुआत हुई। ये तो होगी लॉन्चिंग की, कब लॉन्च किया गया। उसके बाद टैगलाइन क्या है इसकी, टैगलाइन क्या है, टैगलाइन की टैगलाइन क्या है, की टैगलाइन क्या है? इसकी टैगलाइन है सशक्त नागरिक खुशहाल राजस्थान। सशक्त नागरिक, टैगलाइन पूछ सकते हैं इसकी। जब नागरिक सशक्त होगा तभी राजस्थान कैसा होगा? खुशहाल। सशक्त नागरिक खुशहाल राजस्थान, सशक्त नागरिक खुशहाल, ये इसकी टैगलाइन है। सशक्त नागरिक खुशहाल राजस्थान, ये इसकी क्या है? टैगलाइन है। इसका नोडल विभाग कौन सा है? इसको लॉन्च करने वाला, इंप्लीमेंट करने वाला, इसका नोडल विभाग कौन सा है? हो सकता है आपसे नोडल विभाग पूछ ले। जन सूचना पोर्टल का नोडल विभाग कौन सा है जो इसको इंप्लीमेंट करता है, नोडल विभाग कौन सा है? सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग, सूचना प्रौद्योगिकी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एवं कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट, सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग, ये इसका नोडल विभाग है। तो कई बार विभाग पूछ लेते हैं, इसका नोडल विभाग कौन सा है? सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग। जन सूचना पोर्टल है, इसकी हेल्पलाइन नंबर क्या है? जन सूचना पोर्टल की हेल्पलाइन नंबर क्या है? जन सूचना पोर्टल के हेल्पलाइन नंबर क्या है? हेल्पलाइन नंबर क्या है? देखिए ये तो सबके सेम होते हैं, अठारह सौ एक सौ अस्सी, ये तो सबके सेम होते हैं। फिर सिक्स वन टू सेवन, इकसठ सत्ताईस, तो ये तो सबके सेम है, अठारह सौ एक सौ अस्सी। आगे याद रखना है सिक्स टू वन सेवन, ये इसके हेल्पलाइन नंबर पूछ सकते हैं, जन सूचना पोर्टल के हेल्पलाइन नंबर क्या है। चलिए यहां तक के लिए अब आ जाते हैं इसके उद्देश्य क्या है। ये तो कुछ बेसिक बातें थी। इसका उद्देश्य क्या है? का उद्देश्य क्या है? जो जन सूचना पोर्टल है इसका उद्देश्य क्या है, मोटो क्या है? सरकार द्वारा क्रियान्वित, सरकार द्वारा क्रियान्वित, सरकार द्वारा क्रियान्वित सभी योजनाओं की जानकारी, सरकार के द्वारा जो भी योजनाएं चलाई जा रही है, सरकार द्वारा क्रियान्वित, सरकार द्वारा चलाई जा रही जितनी भी योजनाएं, सरकार द्वारा क्रियान्वित सभी योजनाओं की जानकारी, जितनी भी योजनाएं हैं सभी योजनाओं की जानकारी, सभी योजनाओं की जानकारी एक ही जगह उपलब्ध कराना, एक ही जगह, एक ही जगह, सुलभ यानी आसानी से, सुलभ यानी आसानी से, पारदर्शी यानी उसमें ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, करप्शन नहीं होना चाहिए। एक ही जगह सरकार के द्वारा चलाई जा रही जितनी भी योजनाएं उनको एक ही जगह आसानी से, सुलभ, ट्रांसपेरेंसी यानी पारदर्शी तरीके से, पारदर्शी तरीके से तथा विश्वसनीय, जनता में विश्वास होना चाहिए तथा विश्वसनीय तरीके से उपलब्ध करवाना, तथा विश्वसनीय तरीके से उपलब्ध कराना, ये इसका उद्देश्य है। तरीके से यानी एक ही क्लिप, जैसे आप एक क्लिक करोगे, जन सूचना पोर्टल पे क्लिक करोगे, क्लिक करते ही आपको अलग अलग विभाग की जानकारी यहां पर मिलेगी। जो जानकारी आप चाहते हो, जो जानना चाहते हो, उस पर क्लिक कीजिएगा, आपको उसकी जानकारी। यानी एक ही जगह सरकार की जितनी भी योजनाएं उनकी जानकारी उपलब्ध कर। जैसे आप क्लिक करोगे, ठीक है, जन सूचना पोर्टल पे एक ही जगह सारे विभागों की आपको जानकारी वहां पर मिल जाएगी। और जिस विभाग की जो योजना आपको चाहे, आपको जिसकी आवश्यकता है, उस पर क्लिक कीजिएगा, उसकी जानकारी। तो सरकार द्वारा क्रियान्वित सभी योजनाओं की जानकारी एक ही जगह सुलभ, पारदर्शी और विश्वसनीय तरीके से उपलब्ध कराना, ये इसका क्या है, उद्देश्य है, इसका उद्देश्य है। और क्या उद्देश्य है? सूचना के अधिकार अधिनियम 2005, RT act 2005, right to information, RT act 2005, सूचना का अधिकार अधिनियम 2005, सूचना के सूचना का अधिकार अधिनियम, सूचना का अधिकार अधिनियम, सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 की धारा चार दो की धारा चार में भी कौन सी दो, धारा चार, इसका भी सब क्लोज टू, सूचना का अधिकार अधिनियम 2004 2005, सूचना राइट टू इंफॉर्मेशन, सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 की धारा चार दो को प्रभावी बनाना, को प्रभावी बनाना, ये इसका उद्देश्य है करने हेतु। आरटी एक्ट 2005 की धारा चार दो को प्रभावी करने के लिए जन सूचना पोर्टल बनाया गया, ये इसका दूसरा उद्देश्य। तीसरा उद्देश्य क्या है जन सूचना पोर्टल का? तीसरा उद्देश्य क्या है? तीसरा उद्देश्य है सोशल ऑडिट के साथ साथ, जो सोशल ऑडिट क्या होता है, सामाजिक अंकेशन। ये सरकार कोई योजना चला रही है, वो ग्राउंड लेवल पर जो इंप्लीमेंट की जाती है उसमें कौन कौन सी कमियां हैं। तो सरकार के जितने देखिए, एक तो होता है प्रशासनिक अधिकारी, जैसे ग्रामीण स्तर पे होता है वीडीओ, विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर, फिर होता है BDO, block development officer, block level पे, वो तो प्रशासनिक अधिकारी होते हैं। लेकिन सोशल, आपको सोशल ऑडिट का मतलब है समाज के लोगों से आपको ऑडिट करना, उनसे पूछा जाता है कि आपके लिए जो योजना चलाई गई है वो कितनी हेल्पफुल है, क्या इसके पॉजिटिव है, क्या इसके नेगेटिव है। सरपंच भी जाके उसकी ऑडिट कर सकता है, ठीक है। यानी जनता से पूछना, जनता से फीडबैक लेना कि योजना आपके लिए कितनी हेल्पफुल है, क्या इसमें इंप्रूवमेंट किया जा सकता है, तो होता सोशल ऑडिट, सामाजिक अंकेशन, ठीक है। समाज के द्वारा फीडबैक, समाज के ग्राउंड लेवल पर समाज के लोगों से जिनके लिए योजना चलाई गई उनसे फीडबैक लेना कि आपके लिए ये योजना कितनी हेल्पफुल है या नहीं, तो बोलता है सोशल ऑडिट।
सामाजिक अंकेशन। तो सोशल ऑडिट के साथ साथ, सोशल ऑडिट के साथ साथ सामाजिक अंकेशन, सोशल ऑडिट का मतलब सामाजिक अंकेशन, सोशल ऑडिट के साथ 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 आमजन तक, आमजन तक सरकार की योजनाओं की पहुंच सुनिश्चित करना, आमजन तक सरकार की योजनाओं की, सरकार की योजनाओं की पहुंच सुनिश्चित करना, पहुंच सुनिश्चित करना, सुनिश्चित करना। जन सूचना पोर्टल से गांव में बैठा व्यक्ति ई मित्र पे जाके या जन सूचना मोबाइल ऐप के माध्यम से आपको सरकार की कौन कौन सी योजनाएं चल रही है, कृषि से रिलेटेड या और किसी बिजली विभाग से रिलेटेड, उन पर क्लिक कर सकता है और घर बैठे सूचना प्राप्त और फीडबैक भी दे सकता है। सोशल ऑडिट हो गई, ठीक है, उसको पता है कि सरकार की योजना चल रही है, हमारे लिए कितनी फायदेमंद है, ठीक है। के साथ साथ आमजन तक सरकार की जितनी भी योजना है उनकी पहुंच सुनिश्चित करना, पहुंच सुनिश्चित करना। तीसरा, अब जन सूचना पोर्टल, सू, सूचना पोर्टल यानी इसमें सूचना देना जरूरी है। तो इसमें अधिकारियों की भी एक आपको लाइव ये कह सकते हैं, अधिकारियों की भी एक, ठीक है, रेस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है, फिक्स कर दी कि आपको ये सूचना उपलब्धि कराना है। अधिकारियों की भी एक रेस्पॉन्सिबिलिटी हो, ठीक है। तो ये और इसका उद्देश्य और क्या है, ठीक है, सूचना हेतु, सूचना हेतु जन सूचना पोर्टल पर सूचना देने हेतु, सूचना हेतु विभाग के अधिकारियों की, विभाग के अधिकारियों की जवाबदेही सुनिश्चित की गई। विभाग के अधिकारियों की, विभाग के अधिकारियों की जवाबदेही सुनिश्चित की गई। यानी हर विभाग के अधिकारी की रेस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स कर दी कि आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी का आप सूचना उपलब्ध कराओगे। तो सूचना है तो विभाग के अधिकारियों की जवाबदेही सुनिश्चित की गई, जवाबदेही निश्चित करना, ये इसका उद्देश्य है, जवाबदेही निश्चित करना, ये भी जन सूचना पोर्टल का क्या है उद्देश्य। हर विभाग के अधिकारी की जवाबदेही रेस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स कर दी, ये भी इसका उद्देश्य है। ये तो इसकी क्या हो गए उद्देश्य हो गए। अब यदि बात करें, ये कुछ महत्वपूर्ण उद्देश्य है जो आपको पता होना चाहिए कि क्या क्या इसके उद्देश्य है, क्या क्या इसके उद्देश्य है। चलिए तो पूछ सकता है आपसे जन सूचना पोर्टल के क्या क्या उद्देश्य है। अब बात करते हैं मॉनिटरिंग की बात। अब किसकी बात कर लेते हैं कि चलो ये तो हो गए, अब मॉनिटरिंग की बात। इसमें ब्लॉक, ब्लॉक स्तर पे यानी खंड स्तर पे, ब्लॉक, ब्लॉक स्तर पे, जिला स्तर पे, जिला स्तर पे और राज्य स्तर पे, राज्य, इन तीनों स्तर पर, ब्लॉक, जिला और राज्य स्तर पर शिकायत निवारण अधिकारियों की नियुक्ति की जाती है। इन तीनों स्तरों पर, तीनों स्तरों पर शिकायत निवारण अधिकारियों की नियुक्ति की जाती है। शिकायत निवारण अधिकारियों की नियुक्ति की जाती है। शिकायत निवारण अधिकारियों की नियुक्ति की जाती है तीनों स्तरों पर, ब्लॉक स्तर पर, जिला स्तर पर और राज्य स्तर पर, इन तीनों स्तरों पर शिकायत निवारण अधिकारियों की नियुक्ति की जाती है। इसमें शिकायत निवारण अधिकारी त्रिस्तर पर बैठते हैं। कैसे बताएं? त्रिस्तर पर। अब आ जाते हैं, ये तो हो गया शिकायत निवारण तंत्र, शिकायत निवारण तंत्र। अब आ जाते हैं मॉनिटरिंग की बात। इसकी गलत है मॉनिटरिंग की बात। मॉनिटरिंग, मॉनिटरिंग, मॉनिटरिंग किस लेवल पे होती है? मॉनिटरिंग किस लेवल पे होती है? मॉनिटरिंग हेतु जन सलाहकारी ग्रुप बनाया गया है, यानी जन सूचना पोर्टल की मॉनिटरिंग हेतु, मॉनिटरिंग हेतु जन सलाहकारी ग्रुप बनाया गया है। मॉनिटरिंग हेतु जन सलाहकारी ग्रुप बनाया गया है, यानी जन सूचना पोर्टल की मॉनिटरिंग हेतु जन सलाहकारी ग्रुप बनाया गया है। कौन सा? जन सलाहकारी ग्रुप बनाया गया। ये पूछ सकते हैं जन सूचना पोर्टल की मॉनिटरिंग हेतु कौन सा ग्रुप बनाया गया है? जन सूचना पोर्टल की मॉनिटरिंग हेतु जन सलाहकारी ग्रुप बनाया गया है। कौन सा बनाया गया है? जन सलाहकारी ग्रुप बनाया गया है। मॉनिटरिंग हेतु जन सलाहकारी ग्रुप बनाया गया है। इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है? इस ग्रुप की अध्यक्षता कौन कर रहा है? इसकी, इस ग्रुप की, जन सलाहकारी ग्रुप की अध्यक्षता कौन कर रहा है?
सूचना प्रौद्योगिकी विभाग का सचिव, जो विशेष सचिव होता है, वो इसकी क्या करता है, अध्यक्षता करता है। सूचना प्रौद्योगिकी विभाग के इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट, सूचना प्रौद्योगिकी विभाग के विशेष सचिव व आयुक्त द्वारा, सूचना प्रौद्योगिकी विभाग का विशेष सचिव, सूचना प्रौद्योगिकी विभाग का जो विशेष सचिव होता है वो जन सलाहकारी ग्रुप का क्या होता है, ठीक है, अध्यक्ष होता है। विशेष सचिव और आयुक्त द्वारा इसकी अध्यक्षता की जा रही है। तो जन सलाहकारी ग्रुप की अध्यक्षता कौन कर रहा है, विशेष सचिव और आयुक्त द्वारा इसकी अध्यक्षता की जा रही है। तो मॉनिटरिंग है तो एक जन सलाहकारी ग्रुप बनाया गया, इसकी अध्यक्षता सूचना प्रौद्योगिकी विभाग का विशेष सचिव और आयुक्त करता है। तो ये हो गया शिकायत निवारण। शिकायत निवारण के लिए त्रिस्तरीय ब्लॉक स्तर, जिला स्तर और राज्य स्तर। फिर आगे मॉनिटरिंग, क्या होगी, मॉनिटरिंग। किसकी बात कर ली, मॉनिटरिंग की बात कर ली। फिर यदि आपसे कोई पूछे, यहां से एक और प्रश्न आपसे बहुत ही खूबसूरत प्रश्न है जो आपसे पूछा जा सकता है। क्या प्रश्न है, नागरिकों द्वारा, ठीक भाई, सूचना कैसे प्राप्त की जा सकती है जन सूचना पोर्टल पर? तो नागरिकों द्वारा आपको यदि सूचना लेने क्या करेंगे, नागरिकों द्वारा जन सूचना पोर्टल पर, जन सूचना पोर्टल पर योजना का चयन कर, योजना का चयन कर आपको जो योजना, जिस योजना की जानकारी चाहिए, आप जन सूचना पोर्टल पे जाओ, योजना का क्या करो, चयन कर जानकारी प्राप्त की जा सकती है। जानकारी आप जन सूचना पोर्टल पे जाओ, जो योजना चाहिए, अलग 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 विभागों की योजना है, अब मैं बताऊंगा कितने विभागों की, और उसमें जो योजना चाहिए आपको, ठीक है, उस योजना पे क्लिक करो, उसकी आपको जानकारी मिलेगी। तो योजना का चयन कर जानकारी प्राप्त की जा सकती है, जानकारी प्राप्त की जा सकती है। तो आपको जो योजना चाहिए उसकी जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं, जो भी आपको जानकारी चाहिए उसकी जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं। कहां मिलेगी ये, कहां कैसे कैसे प्राप्त कर सकते हैं ये जानकारी? ई मित्र प्लस, ये जानकारी ई मित्र होता है ना, ई मित्र, वहां से भी प्राप्त हो सकती है। एक तो जानकारी कहां से मिलेगी आपको, ई मित्र से मिल जाएगी। कहां से मिल जाएगी? ई मित्र पे मिल जाएगी, ई मित्र प्लस मशीन तथा जन सूचना मोबाइल ऐप, एक ऐप भी है, एवं जन सूचना मोबाइल ऐप एप्लीकेशन भी एक, जिसको आप मोबाइल में डाउनलोड कर सकते हैं, जन सूचना मोबाइल ऐप। ये जानकारी दो तरीके से, एक ई मित्र से, एक जन सूचना मोबाइल ऐप द्वारा द्वारा सभी प्राप्त कर सकते हैं।
सभी प्राप्त। एक तो ई मित्र के माध्यम से ये जानकारी मिल जाएगी आपको, और यदि आपके पास एंड्रॉयड मोबाइल है तो आप जन सूचना मोबाइल ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा, वहां से भी आपको ये जानकारी मिल जाएगी। ई मित्र पे जो जानकारी दी जाती है वो फ्री दी जाती है। ई मित्र पे जानकारी दी जाती है वो फ्री दी जाती है, ध्यान रखना। जन सूचना पोर्टल, जन सूचना पोर्टल पर, जन सूचना पोर्टल पर ई मित्र के माध्यम से निःशुल्क जानकारी मिलती है। ई मित्र से जानकारी प्राप्त करने पर कोई शुल्क नहीं लगता। ई मित्र से जानकारी प्राप्त करने पर कोई शुल्क नहीं मिलता, कोई शुल्क नहीं लगता। यानी आप ई मित्र पे जाओ और बोलो कि मुझे इस योजना की जानकारी चाहिए, वो आपसे कोई पैसा नहीं लेंगे। जन सूचना पोर्टल पर ई मित्र से जानकारी प्राप्त करने पर कोई शुल्क नहीं लगता, निःशुल्क है, कोई शुल्क नहीं लगता। यानी वो निःशुल्क जानकारी आपको ई मित्र वाला देगा। यानी आपको किसी भी विभाग की जानकारी प्राप्त चाहिए या जानकारी चाहिए तो आप जन ई मित्र पे जाओ, उसको बोलो कि मुझे इस डिपार्टमेंट की योजना चाहिए, ठीक है। आप जन सूचना पोर्टल ई मित्र से आप जन सूचना पोर्टल पे जाओगे, वहां आपसे कोई चार्ज नहीं लिया, कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा। ये भी आपको ध्यान रखना। क्या जन सूचना पोर्टल से जानकारी प्राप्त करने के लिए एसएसओ आईडी की आवश्यकता होती है? जन सूचना पोर्टल से जानकारी प्राप्त करने के लिए एसएसओ आईडी की आवश्यकता होती है? भाई जन सूचना पोर्टल से जानकारी है तो आपकी एसएसओ आईडी लॉगिन करनी पड़ती है, बिल्कुल नहीं होती। जन सूचना पोर्टल से जानकारी प्राप्त करने के लिए जन सूचना पोर्टल से जानकारी प्राप्त करने हेतु, जन सूचना पोर्टल से जानकारी प्राप्त करने एसएसओ आईडी की आवश्यकता नहीं होती, एसएसओ आईडी की आवश्यकता नहीं। जन सूचना पोर्टल से जानकारी प्राप्त करने के लिए एसएसओ आईडी की आवश्यकता नहीं, इसकी एसएसओ आईडी की आवश्यकता नहीं होती, एसएसओ आईडी की आवश्यकता। जन सूचना पोर्टल से जानकारी प्राप्त करने के लिए आपको एसएसओ आईडी की आवश्यकता नहीं होती। तो बड़ी महत्वपूर्ण और काम की चीज क्या है आपके लिए, वो सबसे बड़ी महत्वपूर्ण है। अब ये आंकड़े, आंकड़े बहुत महत्वपूर्ण है, अब इंपॉर्टेंट लगा लो, यानी कितने विभागों की कितनी योजनाओं की कितनी जानकारी उपलब्ध है। भाई जन सूचना पोर्टल पर कितने विभागों की, राजस्थान सरकार के कितने विभागों की, मान लीजिए कितनी योजनाओं की कितनी जानकारियां उपलब्ध है, ये एग्जाम में सबसे ज्यादा पूछा जाता है, ये एग्जाम में सबसे ज्यादा पूछा जाता है। इस पोर्टल पर इस पोर्टल पर, इस पोर्टल पर 331 राजकीय योजनाएं, 331 सरकारी योजनाएं। पहले विभाग लेते हैं, इस पोर्टल पर विभाग लेते हैं। 115 विभागों की, 115 विभागों की कितनी योजनाएं? 331 योजनाएं। 115 विभागों की 331 योजनाएं, 331 योजनाओं के, 331 योजनाओं की 115 विभाग हो गए, उनकी 331 जो योजनाएं चलती है उनकी 331 योजनाओं की 690 जानकारियां, यानी 690 एक योजना में दो दो जानकारी मिल रही है या तीन, 331 योजनाएं हैं और 331 की टोटल 690 जानकारियां उपलब्ध है। जानकारियां, ये आंकड़े किसके हैं? आर्थिक समीक्षा के। ये जो आंकड़े हैं इसका सोर्स क्या है? इसका सोर्स सोर्स है आर्थिक समीक्षा। कौन सी अभी जो आई है आर्थिक समीक्षा 2022 से। बजट हमेशा एक साल आगे, बजट तो पूर्वानुमान होता है, बजट 23-24 का आया है, लेकिन आर्थिक समीक्षा 2022-23। यदि एग्जामिनर आर्थिक समीक्षा को ध्यान में रखते हुए पेपर बनाता है तो ये आपसे पूछेंगे कि जन सूचना पोर्टल पर कितने विभागों की, 115 विभागों की कितनी योजनाएं, 331, उनकी कितनी जानकारियां, 190 जानकारी उपलब्ध है। यह आर्थिक समीक्षा का स्रोत है। यदि आर्थिक समीक्षा को मद्देनजर रखते हुए पेपर बनाएगा तो ये ये आएगी। लेकिन वर्तमान में लेटेस्ट क्या है? लेटेस्ट भाई आर्थिक समीक्षा तो पहले ही प्रिंट हो जाती, ठीक है। अभी करंट में क्या है, ये तो बढ़ती रहती, करंट में क्या है, इसका स्रोत जन सूचना पोर्टल पर अभी वर्तमान में क्या दिखा रहा है वो देख लो। वर्तमान में दोनों आंकड़े लिखा रहा हूं ताकि आर्थिक समीक्षा वाला भी पूछ ले तो भी दिक्कत नहीं है, और वर्तमान में क्योंकि असिस्टेंट प्रोफेसर में आर्थिक समीक्षा को विशेष जोर दिया जाता है, तो वर्तमान में 115 विभागों की, विभाग तो उतने ही उतने हैं, 115 विभागों, पहले भी कितने थी? 115 ही थे, 115 थे। पहले कितनी? 331 योजनाएं थी, अब योजनाएं बढ़ गई, ठीक है। अभी जो दिखा रहा है 115 विभागों की 335, पहले 331 थी, 335 योजनाएं, 115 विभागों 335 योजनाओं की योजना पहले कितनी देखो 331, अब 335 योजनाएं की। पहले कितनी जानकारी दिखा रही थी? 331 की 690 दिखा रहे थे। अब विभाग बढ़ गए चार, आपको विभाग तो इतने के उतने ही है, पहले 331 थी, अब 335, चार योजनाएं अभी लेटेस्ट में ज्यादा बढ़ गई, तो जानकारियां भी बढ़ेगी, जानकारियां भी बढ़ेगी। योजनाएं की 707 बिंदु, 707 जानकारियां।
उपलब्ध है, उपलब्ध है इस पोर्टल पर। ये लेटेस्ट आंकड़ा है। और इसका स्रोत क्या है? इसका स्रोत है जन सूचना पोर्टल, जिसपे लिखा हुआ है जन सूचना पोर्टल, ये इसका स्रोत है। कौन सा? जन। तो मैंने दोनों आंकड़े लिखा दिए। आर्थिक समीक्षा के अनुसार देखो विभाग तो 115 115, आर्थिक समीक्षा जब आई थी 331 योजनाएं, अब 335 योजना बता रहा हूं। वहां छह सौ नब्बे जानकारी थी, अभी ये जानकारी वर्तमान में 707 बता रहा हूं। ये वर्तमान में है जो जन सूचना पोर्टल पे लिखा हुआ है। इनमें से प्रश्न आने की पूरी संभावना, वर्तमान में पूछेगा तो ये पूछेगा। तो ये था अपना जन सूचना पोर्टल। ये एग्जाम में सबसे ज्यादा यहां से प्रश्न सीधा सीधा पूछा जाता है, कितने विभागों की कितनी योजनाएं उपलब्ध। जन सूचना पोर्टल अपना क्या होता है, कंप्लीट होता है। अब राजस्थान संपर्क पोर्टल, राजस्थान संपर्क संपर्क पोर्टल ये शिकायत के लिए काम आता है। आप किसी भी विभाग की शिकायत यहां पर दर्ज करा सकते हैं, किसी भी विभाग की, यानी एकीकृत इंटीग्रेटेड आपको पता है शिकायत निवारण मंच है, किसी भी विभाग की शिकायत यहां पे आप दर्ज करें, ठीक है। तो शिकायत निवारण तंत्र है। तो राजस्थान संपर्क पोर्टल 2014 में शुरू हुआ। ये संपर्क पोर्टल का बताओ, 2000 राजस्थान संपर्क पोर्टल। बात करें राजस्थान संपर्क पोर्टल की, राजस्थान संपर्क पोर्टल ये वेब पोर्टल किसके द्वारा शुरू किया गया? ये वेब पोर्टल, ये वेब पोर्टल जो संपर्क पोर्टल है, ये वेब पोर्टल सूचना एवं तकनीकी विभाग द्वारा शुरू किया गया। सूचना एवं तकनीकी विभाग द्वारा शुरू किया, सूचना एवं तकनीकी विभाग द्वारा शुरू किया गया, सूचना और तकनीकी विभाग द्वारा शुरू किया। तो ये पोर्टल किसके द्वारा? सूचना एवं तकनीकी विभाग द्वारा शुरू किया गया। अब आपसे कोई पूछ ले इसका उद्देश्य क्या है, ये क्यों शुरू किया गया, इसका उद्देश्य क्या है, इसका उद्देश्य क्या है? आमजन की शिकायत, यदि कोई भी जनता का आमजन है, कोई भी व्यक्ति अपनी शिकायत यहां दर्ज करा सकता है, अपनी शिकायत यहां पर दर्ज करा सकता है। तो इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य क्या है? जन सामान्य की शिकायतों को दर्ज करना, आमजन या जन सामान्य की शिकायतों को दर्ज करना, तथा जो भी आमजन है उनकी शिकायतों को दर्ज करना, जन सामान्य की शिकायतों को दर्ज करना और समस्याओं का निराकरण करना। भाई उनकी जो भी समस्या है, आप यदि संपर्क पोर्टल पे शिकायत करते हैं ना, एक सौ इक्यासी नंबर वन एटी वन पे कॉल करके, ठीक है, तो आप किस विभाग की शिकायत है, किसकी शिकायत है, ठीक है, वो कंप्लेन दर्ज करते हैं, आपके पास एक मैसेज कंप्लेन नंबर भी आता है, ठीक है। फिर आपसे वापस फोन करके जब कंप्लेन सॉर्ट आउट हो जाती है तो आपसे पूछते हैं, अच्छा आपकी समस्या का निराकरण हुआ या नहीं हुआ, आप संतुष्ट है या नहीं, समस्याओं का निराकरण भी किया। केवल शिकायत दर्ज नहीं करवाते, शिकायत दर्ज होने के बाद आपकी समस्याओं का वो निराकरण और समस्याओं का निराकरण हेतु शुरू किया गया। समस्याओं की समस्याओं के निराकरण हेतु शुरू किया, समस्याओं के निराकरण हेतु, जो भी समस्या है उनके निराकरण हेतु इसको शुरू किया गया था। ये इसका उद्देश्य है। तो इसको क्यों शुरू किया गया, इसके निराकरण के लिए शुरू किया गया। ये जो राजस्थान संपर्क पोर्टल है, राजस्थान जो संपर्क पोर्टल है, इसका उपयोग एकीकृत शिकायत निवारण मंच के रूप में किया जा रहा है। इसका उपयोग एकीकृत शिकायत निवारण मंच के रूप में किया जा रहा है, एकीकृत शिकायत निवारण मंच के रूप में किया जा रहा है। इसका मतलब क्या है, किसी भी विभाग की शिकायत हो उसके लिए आप इस संपर्क पोर्टल पर संपर्क कर सकते हैं, प्रयोग किया जाता है। विभिन्न विभागों की शिकायत आप यहां दर्ज करा सकते हैं, विभिन्न विभागों की शिकायत दर्ज करा सकते हैं, की शिकायत एक ही जगह दर्ज करा सकते हैं, विभिन्न विभागों की शिकायत एक ही जगह दर्ज करा सकते हैं, विभिन्न विभागों की शिकायत एक ही जगह दर्ज करा सकते हैं। अलग अलग डिपार्टमेंट की जो शिकायतें वो आप एक ही जगह दर्ज करा सकते हैं। इसे बोलते हैं एकीकृत शिकायत निवारण मंच, एकीकृत शिकायत निवारण मंच बोलते हैं। क्लियर यहां तक? अब कौन से इसके लिए हेल्पलाइन नंबर क्या है, इस पे आप संपर्क यानी इसके लिए शिकायत दर्ज करा सकते हैं। हेल्पलाइन नंबर।
हेल्पलाइन ये टोल फ्री है, टोल फ्री नंबर या हेल्पलाइन नंबर वन एट वन, इस पर आप कॉल करके शिकायत दर्ज करा सकते हैं। तो ये ध्यान रखना, इसके हेल्पलाइन नंबर क्या है, वन एट, इस पर आप कॉल करके शिकायत दर्ज करा सकते हैं, शिकायत दर्ज करा सकते हैं। इस नंबर पर आप कॉल करके शिकायत दर्ज करा सकते हैं। अब जन या राजस्थान संपर्क पोर्टल पे शिकायत कैसे दर्ज करा सकते हैं? एक तो हेल्पलाइन नंबर पे दर्ज कर, शिकायत दर्ज करा सकते हैं। शिकायत कैसे कैसे, एक तो हेल्पलाइन नंबर पे करा सकते हैं, दूसरा ऑनलाइन दर्ज करा सकते हैं, ऑनलाइन शिकायत आप दर्ज करा सकते हैं। संपर्क पोर्टल, इस पोर्टल पे जाके ऑनलाइन शिकायत दर्ज करा सकते हैं। एक तो कॉल करके करा सकते हैं, इस नंबर पे कॉल कीजिएगा, ये टोल फ्री नंबर है। और एक ऑनलाइन इसका जो पोर्टल बना हुआ है, ये वेब, इस पोर्टल पे जाके आप ऑनलाइन शिकायत दर्ज करा सकते हैं, ऑनलाइन शिकायत दर्ज करा सकते हैं। यानी आपको ऑफिस में जाने की जरूरत नहीं है, कॉल कर लीजिएगा या आप ऑनलाइन शिकायत दर्ज करा सकते हो पोर्टल पे जाके, पोर्टल पे जाओ। पंचायत समिति एवं पंचायत समिति, जो आपका पंचायत समिति मुख्यालय है, ठीक है, एवं जिला स्तर पर भी संपर्क केंद्र बने हुए हैं, एवं जिला स्तर, जिला स्तरीय राजस्थान संपर्क केंद्र, यहाँ पे भी संपर्क केंद्र बने हुए। यहां पर आप जाके प्रत्यक्ष रूप से जाके शिकायत दर्ज करा सकते हैं, पंचायत समिति लेवल पे और जिला स्तरीय लेवल पे, ठीक है, जिला स्तरीय लेवल पर संपर्क केंद्र बने हुए हैं। क्या बने? संपर्क केंद्र बने हैं। संपर्क केंद्र पर निःशुल्क शिकायत दर्ज करा सकते हैं। यहां आप प्रत्यक्ष रूप से जाओगे, ठीक है, यहां कॉल कर सकते हैं या घर बैठे ऑनलाइन पोर्टल पे शिकायत दर्ज करा सकते हैं। यहां पर आपको जाना पड़ेगा पंचायत समिति और जिला स्तरीय संपर्क केंद्र पर निःशुल्क रूप से शिकायत दर्ज कराने की सुविधा है, निःशुल्क रूप से शिकायत दर्ज कराने की सुविधा है, दर्ज कराने की निःशुल्क रूप से आप शिकायत दर्ज करा सकते हैं। तो शिकायत दर्ज कराने की सुविधा है, तो ये कॉल करके, ये घर बैठे ऑनलाइन, और ये आप यहां पे जाना पड़ेगा, लेकिन निःशुल्क आप शिकायत दर्ज करा सकते हैं, निःशुल्क आप शिकायत दर्ज करा सकते हैं। क्लियर? नेक्स्ट, नेक्स्ट है, ये तो है कि शिकायत कैसे कैसे दर्ज करा सकते हैं। फिर इसी में यदि बात करें तो संपर्क पोर्टल ने, राजस्थान संपर्क पोर्टल ने अलग अलग आयाम स्थापित किए। राजस्थान, भाई हर कोई चाहता कि मेरी शिकायत ना हो। राजस्थान संपर्क पोर्टल ने सुशासन के लिए विभिन्न आयाम, सुशासन, गुड गवर्नेंस, सुशासन के लिए, सुशासन के विभिन्न आयाम स्थापित किए, विभिन्न आयाम स्थापित किए। जब से 2014 से शुरू हुआ, इसके अलग अलग आयाम स्थापित किए। देखिए जरूरी नहीं है कि सारी, देखिए सभी की देखो टाइम लगता है इसमें, शिकायत निवारण में टाइम लगता है, ऐसा नहीं आज आपने शिकायत की कल ही इसका निवारण हो जाएगा, अलग अलग टाइम लगता है। इससे क्या हुआ, एक तो संपर्क, इससे एक तो करप्शन खत्म हो गया, पता है कि यदि अपन करप्शन करेंगे तो अपनी शिकायत हो जाएगी। ट्रांसपेरेंसी आई है, पारदर्शिता को बढ़ावा मिला है, पारदर्शिता को बढ़ावा मिला है। एकीकृत शिकायत निवारण, पहले क्या करते, हर विभाग की शिकायत कर अलग अलग विभागों में जाना पड़ता था, अब एक ही नंबर पे कॉल कर दो या एक जगह एक ही पोर्टल पर आप सभी विभागों की शिकायत दर्ज करा सकते हैं, एक ही जगह सारे विभागों की शिकायत दर्ज करा। एकीकृत शिकायत निवारण मंच तैयार हो गया है, एकीकृत शिकायत निवारण मंच तैयार। एक ही जगह, एक जगह कॉल करो, किसी विभाग की शिकायत दर्ज करा लो, आपको अब अलग अलग विभागों में भटकना नहीं पड़ेगा, अलग अलग विभागों में भटकना नहीं पड़ेगा। इससे क्या होगा, मान लीजिए कोई शिकायत है तो उसका निराकरण होगा, जो कंप्लेन है आपकी, मुझे भाई मुझे बिजली नहीं मिल रही, पानी नहीं मिल रहा, तो उसका समाधान भी हो। तो सेवा प्रदान प्रणाली, इससे आपको सर्विस मिलेगी, हर कोई चाहेगा मेरी शिकायत ना हो, यानी सर्विस आपको मिलेगी, सेवा मिलेगी, ठीक है, यानी आपको जो सेवा चाहिए वो सेवा आपको मिलेगी, ठीक है, जो सरकार के द्वारा उपलब्ध कराई जा रही है। और इसे जो सरकारी कर्मचारी है, सरकारी कर्मचारी और अधिकारी है, नागरिकों के प्रति वो संवेदनशील हो गए। यदि नागरिकों की वो उपेक्षा करते हैं तो वो शिकायत कर देंगे। तो नागरिकों के प्रति संवेदनशीलता बढ़ी है, नागरिकों के प्रति संवेदनशीलता बढ़ी है, यानी पहले वो उपेक्षा कर देते थे कि अच्छा इनका काम है नहीं करेंगे, उपेक्षा दो दिन बाद कर देंगे। आजकल नागरिक इतने अवेयर हो गए, तुरंत एक सौ इक्यासी कॉल करते हैं कि हमारा ये काम ये वीडियो नहीं कर रहा है, ठीक है, तुरंत वो काम करते हैं, पटवारी नहीं कर रहा है, ठीक है। तो इससे नागरिकों के प्रति उनकी, जो हमारे सरकारी अधिकारी कर्मचारी है, उनकी नागरिकों के प्रति संवेदनशीलता, तो ये इन्होंने आपको ये विभिन्न इसके आयाम है। कितनी शिकायतें अब तक इस पर मिली है, ये डाटा भी आपको पता होना चाहिए कि अब तक कितनी शिकायतें मिली है इस पर, कितनी शिकायतें मिली है। एक पॉइंट बारह करोड़ से अधिक शिकायतें अब तक प्राप्त हुई है। इस एक पॉइंट बारह करोड़ से अधिक शिकायतें, क्योंकि इसका एग्जैक्ट डाटा तो है नहीं कि रोजाना शिकायत आती। एक पॉइंट बारह करोड़ से अधिक शिकायतें अब तक प्राप्त हुई है, तक प्राप्त हुई है। कितनी?
बारह करोड़ से अधिक शिकायतें अब तक प्राप्त हुई। कितनी? एक पॉइंट बारह। और इनमें से कितने का निवारण हो गया, कितने का निवारण हो गया, कितने का निवारण हो गया, ये भी आपको ध्यान में रखना है कि अब तक कितने का निवारण हो गया प्राप्त हुई, जिसमें से एक पॉइंट एक करोड़ से अधिक शिकायतों का निवारण हो गया, जिसमें से एक पॉइंट एक करोड़ से अधिक, एक करोड़ से अधिक शिकायतों का निवारण हो गया। ये पूछ सकते हैं आपको डाटा, शिकायतों का समाधान हो गया, निवारण हो गया, निवारण हो गया। ये डाटा कहां से लाए, ये डाटा कहां से? तो ये आर्थिक समीक्षा, इसका स्रोत क्या है? जो अपनी लेटेस्ट आर्थिक समीक्षा उसमें लिखा हुआ है, स्रोत आर्थिक समीक्षा दो हज़ार बाईस तेईस। क्योंकि यदि आर्थिक समीक्षा से पेपर बनता है तो हो सकता है डाटे पूछने की पूरी पूरी संभावना, डाटा पूछने की पूरी पूरी संभावना, इसलिए डाटा भी एक पॉइंट बारह करोड़ शिकायतें प्राप्त हुई और एक पॉइंट एक करोड़ यानी लगभग लगभग सारी शिकायतों का निवारण, लगभग लगभग सारी शिकायतों का निवारण। शिकायत कैसे दर्ज करा सकते हैं? शिकायत दर्ज कराने का माध्यम ये अलग अलग माध्यम है। शिकायत दर्ज कराने का माध्यम आप कॉल करके भी, टोल फ्री नंबर है, इस पर कॉल करके भी आप शिकायत दर्ज करा सकते हैं। आप पोर्टल पे जाके भी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। आप व्यक्तिगत रूप से पंचायत समिति लेवल पे या जिला स्तर पे जाके निःशुल्क शिकायत दर्ज करा सकते हैं। एक नेटिव एप्लीकेशन मोड आता है, native application mode, native application कौन सा बताओ? नेटिव एप्लीकेशन, एप्लीकेशन का नाम क्या है? नेटिव एप्लीकेशन पर भी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। ये डाउनलोड कर लीजिए, आप नेटिव एप्लीकेशन पर भी जाके शिकायत दर्ज करा सकते हैं। ये एक एप्लीकेशन है, मोबाइल एप्लीकेशन, इस पर जाके शिकायत दर्ज। तो ये थे आज अपने छोटे छोटे दो जन सूचना पोर्टल और जन संपर्क पोर्टल। तो जन सूचना पोर्टल एक बार वापस देख लो क्या क्या प्रश्न बनेंगे। जन सूचना पोर्टल कब शुरू किया गया? तेरह सितंबर दो हजार उन्नीस, ठीक है, उस समय राज्यपाल कलराज मिश्र। टैगलाइन क्या है? सशक्त नागरिक खुशहाल राजस्थान। कौन सा नोडल विभाग है? सूचना प्रौद्योगिकी और संचार विभाग। हेल्पलाइन नंबर भी सिक्स वन टू सेवन, बाकी तो सेम है, अठारह सौ एक सौ अस्सी।
इसका उद्देश्य सरकार की जितनी भी योजनाएं चल रही है, सरकार की जितनी भी योजनाएं चल रही है, उनकी सभी योजनाओं की जानकारी एक ही जगह, उन सभी योजनाओं की जानकारी एक ही जगह सुलभ, पारदर्शी और विश्वसनीय तरीके से उपलब्ध कराना, ठीक है। सूचना और दूसरा उद्देश्य क्या है, आरटीआई एक्ट 2005 की दो धारा चार दो है, उसको प्रभावी बनाना, ठीक है, उसको प्रभावी बनाना। सोशल ऑडिट के साथ साथ सरकार की तमाम योजनाएं हैं उनको जनता तक पहुंचाना, ठीक है, और इसमें अधिकारियों की भी, विभाग के अधिकारियों की भी जवाबदेही सुनिश्चित की, ये इसके उद्देश्य है। शिकायत निवारण तंत्र ब्लॉक स्तर पर, जिला स्तर, राज्य स्तर पर अलग अलग शिकायत निवारण अधिकारियों की नियुक्ति की गई। मॉनिटरिंग के लिए एक जन सलाहकारी ग्रुप बनाया गया और उसके अध्यक्ष है सूचना प्रौद्योगिकी विभाग के विशेष सचिव और आयुक्त। नागरिकों द्वारा जन सूचना पोर्टल पर जाना है, सूचना कैसे प्राप्त होगी, क्या प्रोसेस है। जन सूचना पोर्टल पर जाओगे, जो सूचना चाहे उस पर क्लिक करोगे और उसकी सूचना आपको मिल जाएगी। आप ई मित्र के माध्यम से और जन सूचना मोबाइल एप्लीकेशन है, ठीक है, mobile app, app mobile app, इसके द्वारा भी आप शिकायत यानी सूचना प्राप्त कर सकते हैं। यदि ई मित्र से आपको कोई सूचना प्राप्त करते हो तो निःशुल्क मिलेगी, कोई शुल्क नहीं लगेगा और इसके लिए एसएसओ आईडी की भी आवश्यकता नहीं है, एसएसओ आईडी की आवश्यकता नहीं है। पूछ सकते हैं आपसे, स्टेटमेंट दे सकते हैं, एसएसओ आईडी की आवश्यकता है। आर्थिक समीक्षा के अनुसार 115 विभागों की 331 योजनाएं हैं, उनकी 690 जानकारी उपलब्ध है इस पोर्ट, जन सूचना पोर्टल पर। वर्तमान में 115 विभागों की सॉरी 115 विभागों की 335 योजनाओं की 707 जानकारी इस जन सूचना पोर्टल पर उपलब्ध है। ये सबसे लेटेस्ट डाटा है, वो आर्थिक समीक्षा के अकॉर्डिंग था। ये संपर्क पोर्टल 2014 में शुरू हुआ। ये वेब पोर्टल सूचना और तकनीकी विभाग द्वारा शुरू किया गया है। इसका है जन सामान्यतः की जनता अपनी शिकायतें यहां पर दर्ज करा सकती है और शिकायत दर्ज होने के बाद उनकी जो समस्या है उसका निराकरण भी किया जाता है, उसके लिए शुरू किया गया, ये इसका उद्देश्य है। इसमें एकीकृत, ये एकीकृत शिकायत निवारण मंच है। इसका मतलब क्या है, सभी विभागों की सूचनाएं आप एक ही जगह दर्ज करा सकते हैं, सभी विभागों की जो शिकायतें हैं वो एक ही जगह दर्ज करा सकते हैं। शिकायत दर्ज करने का अलग अलग माध्यम है, टोल फ्री नंबर पर कॉल करके, ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से, पंचायत समिति और जिला स्तर पर आप व्यक्तिगत रूप से जाके भी निःशुल्क दर्ज करा सकते हैं। और एक नेटिव आपको एप्लीकेशन आता है, नेटिव ऐप आता है, तो भी डाउनलोड करके करा सकते हैं। इसके संपर्क पोर्टल ने सुशासन स्थापित किए करने के लिए पारदर्शिता, शिकायत निवारण, ठोस सेवा प्रदान, नागरिकों के प्रति अधिकारियों की संवेदनशीलता बढ़ी है, ये इसने अब तक हासिल किया। एक पॉइंट बारह करोड़ शिकायतें प्राप्त हुई है, जिसमें से एक पॉइंट एक करोड़ की शिकायतों का निवारण किया जा चुका है। ये स्रोत आर्थिक स्रोत। तो ये दो जन सूचना पोर्टल और संपर्क पोर्टल, हमने प्रयास किया है कि आपको बहुत भली बातें समझ में आए। छोटे छोटे टॉपिक है, लेकिन कई बार एक पर्सन यहाँ। धन्यवाद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।